हलो फ्रेंट्स वागत आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल M.D.K एजू के सिरीज नाम से तो आप उनको वहाँ से देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं तो फ्रेंट्स चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं हमारा आज का पहला कोशन जो है वह है राष्टे खेल दिवस कब मनाया जाता है तो इसका आपका चार ओप्शन दिये गए हैं यहाँ से इन में से जो राइट आंसर होगा वोगा ओप्शन ए 29 अगस्ट को राष्ट्य खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्ट इसका राष्ट्य बिल्कुल सही करेक्ट आंसर है उसके लावा राष्ट्य खेल दिवस किसकी याद में मनाया जाता है यह कोशन इंपोटेंट हो जाता है तो यह मेजर ध्यांचंद की याद में मनाया जाता ह है अब मेजर ध्यांचंन्द का नाम आए तो इस से लेड़े indo कुछ कौशन जान लीजिए मेज़र ध्यांचंद को की का जादूगर का जाता है का जाता है का फ tah idée करें होकी में प्रस्य इसलिये इनको होकी का जादव गाजाता है इन्होंने तीन बार पको लंपिक में गॉल्ड मेडल दिलाये हैं तीनो बार लगातार एक बार 1928 में एक बार 1932 में एमस्टरडम के ओलंपिक में 1932 में लोस एंजलिस को ओलम्पिक में और 1936 में बर्लेन में जो ओलम्पिक वहा था वहाँ पे अब इनको एक जर्मन आर्मी में senior जो पस्त थी वो ओफर की गई थी बट इन्होंने उसको refuse कर दिया क्योंकि इन्हों में देश प्रेम्ण की भावना कूट-कूट कर बरी होई थी घर अपनी देश के साथ घदारी नहें कर सकती है इस कोफर किया कि आप हमारी जो जर्मन आर्मी है उसमें मैं आपको एक सिनर पोस्ट दूँगा आप महां से होकी के लिए जर्मन की तरफ से लेकिन रिफ्यूज कर दिया उस पोस्ट को तो ये कुछ पॉइंट्स आपको इस कोशन के बारे में याद रखने है नेक्स हमारा कोशन आता है भारतिय राष्टे कॉंग्रेस की पहली महिला अज्दक्स कोन बनी तो इसमें से आपको चार उप्शन में से मैं राइट आंसर बता देता हूं आपको और यहां पर राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट भारतिय राष्टे कॉंग्रेस की पहली महिला बनी एनी बैसेंट एनी बैसेंट और बाल गादर तिलक इन दोनों ने मिलके होम रूल लीग की स्थापना की थी होम रूल लीग की स्थापना उसके लावा एक कोशन और इंपोर्टेंड बन दाता है यहां से क्या एक तो हब भारती राष्टे कॉंगरेस की पहली महिला अद्देक्स दूसरा भारती राष्टे कॉंगरेस की पहली भारती महिला अद्देक्स ये तो होगी पहली महिला अद्देक्स अब अगर कोसिन आए ना पहली भारती महिला अद्देक्स तो आपका वहाँ पर टांसर क्या होगा स्रोजनी नायडू पहली भारतिय माईला इद्धराश्टक होंगर इसकी बनी स्रोजनी नायडू तो ये आपको second question के बारे में ध्यान रखना फ्रेंट्स ठीक है एनी बैसेंट का मैं आपको एक बार फोटो दिखा देता हूँ ये जो आपको सामने स्क्रीन पर दिख रही है ये एनी बैसेंट है जिसका अभी मैंने question में जिकर किया तो फ्रेंट्स आपको वीडियो कैसा लग रहा है अभी वीडियो को post करके comment कीजिए वीडियो के बारे में आप अपना suggestion भी दे सकते हैं कि आपको इसमें और क्या changements चाहिए है कुछ friends के suggestion आया है कि वो इसको थोड़ा loud करो तो अभी एक दो दिन में मैं आपके लिए कुछ अच्छे से mic का इंजाम करूंगा जिससे आपको वो इसमें कोई problem नहीं आएगी तब तक आप थोड़ा सा corporate करना उसके लाव आप कि जो भी suggestion आप suggest कर सकते हो और comment में अपना कीमती feedback जरूर देना मैं सिर्फ 500 likes का इस वीडियो का target रखता हूं और ये जो मेरा target है वो आप ही का target है क्योंकि ये वीडियो आप ही के लिए बनाए जा रही है इसलिए target भी आप ही का आज देखते हैं कितनी जल्दी आप अपना target अच्छीव करते हो 500 like का और वीडियो को ना share जरूर किया गरो जितने आपके पास study group है सम्में इस वीडियो को share कर दिया गरो ये मेरी आपसे request है humble request ठीक है next question पर चलते हम थर्ड question हमारा देश बंदू के नाम से किसे जाना जाता है देश बंदू के नाम से किसे जाना जाता है तो ये चार option दिये गए हैं यहापे इन में से जो right answer होगा वो होगा आपका चितरंजन दास चितरनजन दास को देश बंदू के नाम से जाना जाता है तो right answer हो गया option B इसके लावा एक है दीन बंदू देश बंदू और दीन बंदू इन दोनों में काफी आपको confusion होता है तो दीन बंदू के नाम से जाना जाता है C.F. Andrews को C.F. Andrews को देन बंदू के नाम से जाना जाता है और देश बंदू के नाम से चितरनजन दास यह आपको ध्यान दखना है एक बार आप दोनों की photo देख लीजिए यह जो आपको बाई तरफ दिख रहे हैं यह है C.F. Andrews जिनको देन बंदू के नाम से जाना जाता है और राइट में चितनाजन दासन जिनको देश बंदू के नाम से जाना जाता है ठीक है पिक्चर में आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि आपकी मेमरी में जो नौले से हो ज्यादा टाम तक सेव रहे यहां पर राइट आंसर हो गया उप्चन दी तो नौले से बुलंद सहर में यहां पर राइट आंसर हो गया उप्चन दी 1991 में इसकी स्थापना की गई थी चलिए अब हमारा next question है 5th number question पीचर सब्ध की scale से सम्बंदीत थै तो पीचर सब्ध जिस scale से सम्बंदीत है उस scale का नाम है baseball यानि कि C option यहाँ पर right answer हो गया आपका sorry C option नहीं मैं यहाँ पर गलत बता गया थोड़ा सा sorry B option B option है baseball baseball से सम्मंदित है picture sub अब baseball की बात आगी तो baseball के बारे में थोड़ा जान लेजिए baseball में खेलाड़ी हो जिसंख कितनी होती है no, सबसे important question उसके लाव baseball के खेल के मैदान को क्या कहा जाता है baseball का जो खेल का मैदान है उसको diamond के नाम से जाना जाता है diamond इसके खेल के मैदान को कहा जाता है यह दो question यहाँ से और important हो जाते हैं बेर important यह question यहाँ से next question आपका six question Oscar पुरुषकार कब शुरू हुए ओसकर पुरुषकार जो की एक इंटरनेशनल लेवल का पुरुषकार है जो की फिल्मी सेतर में दिया जाता है फिल्मी सेतर में इंटरनेशनल लेवल पे पुरुषकार दिया जाते हैं ओसकर पुरुषकार ये शुरू कब हुए ये कोशन है यहां पे तो यह शुरूवे थे 1939 में यानिकी B option यहां पे right answer हो जाता है तो हमारा next question है 7th question पे चलते हैं भारतिय राष्ट्य दवज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात कितना है यहां पे आपको 4 option दिये गए हैं तो इन में से right answer होगा आपका 3 अनुपात 2 यानिकी अनुपात 2 के अनुपात में भारतिय राष्ट्य दवज की लंबाई और चोड़ाई है अब मैंने option में यहां पे A option में आपको 2 अनुपात 3 दिया है तो यह easy लिए दिया है ताकि आप गलती ना करें इसको मैं यहां पे आपको explain करना चाहता हूँ 2 अनुपात 3 का मतलब हो गया लंबाई 2 और चोड़ाई 3 तो यह अनुपात 2 होगा यह लंबाई 3 और चोड़ाई 2 इस तरह से ठीक है तो उसके अलावा जो भाति राष्ट्य दवज है उसमें 3 दंगों की 3 पटियां होती है कौन-कौन से रंकी सबसे उपर केसरिया फिर बीच में स्फेद रंकी प्योंति है उसमें एक नीला चक्र होता है जिसमें 24 तीलियां होती है उसके अलावा कुछ इंपोर्टेंट कोशन है दो तीन वह आप जान लीजिए भारतिय राष्ट्य धवज को अंगी करीत कब किया गया यानि कि स्विकार कब किया गया बनाया कब गया अंगी करीत 1947 में क किया गया भारतिय रास्ट्य धवज को उसके अलावा एक कौशन आ जाता है भारतिय राष्ट्य कोंग्रेस में जो नीले रंग का चक्कर है पहले उसके चकर की जगह चर्खा लगा होता था उस चर्खे की जगह चकर चकर को बदलकर कब लगाना शुरू किया तो उसका राइन है वर्तमा राष्टे दोजगा वो किनो ने किया उनका नाम है पिंगली वेंक्या पिंगली वेंक्या मैं आप लिख देता हूँ आप नोट डाउन कर लिजिए मैंने आपको काफी बार बोला जब भी आप मेरी वीडियो देखने बैठो तो साथ में एक कोपी पैन लेकक कौन है चार ऑप्सन आपके पास दिये गए है इनमें से राइट आंसर ओगा उप्सन ए देव की नंदन खतरी चंदरकानता उपण्यास के लेकक है यह मैं आपको दिखा देता हूँ देव की नंदन खतरी का फोटो यह आपको सानमने स्क्रीन पर जो दिख रहे हैं य भारत में सौरपर्थम जिस मिसाइल का प्रियोग किया गया था वो थी प्रित्वी मिसाइल यानि कि D option इसका right answer हो गया और प्रित्वी मिसाइल जो थी वो भारत दोबारा सवदेशी निर्मित मिसाइल है यानि भारत दोबारा ही बनाए गई है वो मिसाइल किसी भी देश का सह करती है उसके अलावा अब हम हमारा नेक्स कोशन देखते हैं टेंथ कोशन टेंथ कोशन है बलैक पैगोडा परसीद सूरिया मंदिर कहा श्तित है बलैक पैगोडा के नाम से कोणा का सूरिया मंदिर परसीद है कोणा का सूरिया मंदिर को बलैक पैगोडा कहा जाता है यह काफ आपके लिए उडिशा करनाटक केरला और अंधरपर्देश तो इन में से जो राइट आंसर होगा वो मैं बता देता हूं यह उडिशा में स्थीत है उडिशा में भी कोनार्क नामक एक जगह है वहां पर यह जो बलेक पैगोडा नाम से परसी सुरिया मंदर को जाना जाता है स्थीत है ठीक है तो उसके अलावा युनेशको द्वारा जो वीश्व द्रोहर के रूप में भी इसको मानता दी गई है कोनार के सुरिया मंदर को आपको पता है हमारे भार की कुल 36 ऐसी जगहें हैं जिनको युनेशको द्वारा वीश्व द्रोहर के रूप में वर्ड हैरि पेसे लेता हूं ताकि साथ साथ आपकी करेंट फेर भी कवर होती रहे उसके लगा दोस्तों मैं बता दूंँँ आपको कि आपकी काफे रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि आप करेंशी और कैपिटल पर वीडियो लेकि आई ए और भी कुछ आप बता रहे हो कि अभी जो हाल फ्लाइ आप बोले थे जो टोप फुल फॉर्म है वो ही ले गया ये तो मैंने आपके लिए टोप 150 पलस फुल फॉर्म कलेक्ट की हैं तो उनकी वीडियो आपको या तो कल मिल जाएगी या फिर परसों एक दो दिन में आपको 150 पलस फुल फॉर्म की वीडियो मिल जाएगी फुल इस सिर्ष उसस्थान पर कोन सा देश है? इस सिर्ष यानि की टोप पर सबसे पहला सिर्ष उसस्थान कोन सा. फिफा रैंकिंग में किस देशका, तो यहां पर चार उप्षन दिये गए हैं आपके लिए. इन में से right answer होगा option B Belgium का यहाँ पर सिर्थ स्थान है पर्थम स्थान है FIFA ranking में उसके लावा दूसरा और तीसरा स्थान की बात करी जाए तो second number पे है France और third number पे है Brazil ठेक है यह कुछ आपके points इस question से बन जाते हैं उसके लावा यहाँ पर FIFA की बात की गई है तो FIFA की full form भी आपको पता होनी चाहिए FIFA की full form क्या होगी Federation International D Football Association Federation International D यहाँ पर इस तरह से लिखा जाएगा D.E.D. Football Association ठीक है यह full form का question भी इस क्रेंट टफेर के question में से आपके लिए निकल गया है ठीक है तो अब हम हमारा next question है उस पे चलते हैं 12th question ACI महिला कौन बनी है यहाँ पर 4 option आपके लिए दिये गए हैं तो इन में right answer जो होगा वो होगा आपका विदांगी कुल करनी यहाँ की option C यहाँ पर right answer हो जाएगा अब यह हुआ है ACI महिला की बात अगर यहाँ पर world में बात की जाए तो world में है ब्रिटेन की जेमी ग्राहम मनाम लिख देता हूँ जेमी ग्राहम यह world की हैं जन्होंने बिलकुल यही same record बनाया है इन्होंने ACI में बनाया है जेमी ग्राहम ने world में record बनाया है ठीक है तो आज की मारे 12th question complete हुए जल्दी से देख लिजे कल के जो question मैंने आपको home work में दिया था उसका answer क्या होगा साथ में उन तीन बच्चों इन्होंने इसका बिलकुल correct answer दिया यह हैं वेदांगी कुल करनी जिनका भी मैंने इस last question में जिक्र किया अब देख लिजे जल्दी से आप आपके कल का home work था हाल ही में railway board के नए edX कोन बने है तो यह आपका home work था इसका right answer हो जाएगा option B वी के यादो हाल ही में railway board के नए edX बने हैं अब इसके बारे में जो students ने अपने comment दी है उनको देख लिजे यहाँ पर आदित यादो है जिनोंने इसका बिलकुल वीडियो तो थैंक साधित आपको कि आपने हमारी इतनी तारिफ की उसके लिए अब next है जो वो है आकास तिवारी इन्होंने बताया दक्षीन मज्धै रेल्वे के जनरल महापरबंदक वी के यादो को रेल्वे board का नया चेर्मेन निक्त किया गया है बिल्कुल सही आंसर इन्होंने बताया है अब जो इन्होंने साथ में कमेंट किये वो बोला है सर हम आपके साथ हैं और साथ मेहनत करेंगे हाटली थैंक्यू सर तो ऐसे ऐसे कमेंट देखके ना दिल भूत खुश हो जाता मेरा आपकी जब ऐसे कमेंट मैं देखता हूँ ठीक है तो अब देखते हैं नेक्स कोशन है सचिन भार्दवाज सोरी कोशन कर गया है कमेंट ये आप इनका फोटो देख सकते हो इन्होंने बिल्कुल सही आंसर दिया है वीके यादो है विके यादो बिल्कुल सही अंसर हैंका उन्होंने बोला इस चे पहले अस्विनी लोहानी थे और साथ में उन्होंने इमारी कुछ तारी भी किया सर आप ग्रेट हैं और टीचिंग का आर्ट आपका फैंटास्टिक है आई सेल्यूट यू जैहिन सचिन भादवाज आपको भी तो ये देख लिजी आपका आज का हूवर की ये कोशन है कि हाल ही में महिला विग्यान कॉंग्रेस का उद्गाटन कहां किया गया है आपके पास चार उप्शन दिये गए हैं आप जल्दी से अभी वीडियो के नीचे कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए इस कोशन का राइट आपके लिए और लगता है कि इस वीडियो से किसी का बलाव सकता है तो इस वीडियो को जरूर सेर करना जितने आपके पास स्टेडी ग्रूप है या फिर आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ दोस्तों आपके लिए इतना चामेटल इस वीडियो में लाय जा रहा है तो प्यार आपके उपर बरसता है वीडियो के माधन से बेस्ट कोसिंस के माधन से ठीक है तो दोनों अल्टरिनेटिव हैं एक दूसे जुड़े हैं कनेक्शन है आप जितना प्यार दिखाओगे आपको उतना ही अच्छा मेटल मिलता रहेगा तो फ्रेंड्स आज की वीडियो म मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ और आपसे अलविदा कहता हूँ फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जैहीं जैभार्थ